हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, tv serial Anupama में आपको देखने को मिलेगा कि परिवार के कुछ लोग पाखी को ये समझाएंगे कि बच्चा गोद लेना अच्छा होता है। वहीं अनुज भी पर्सनल लाइफ और Anupama भी ज़िंदगी के बारे में कुछ बातें पाखी को बताएंगी, कैसे उन्होंने भी तो बच्चे को गोद लिया है। पाखी ये सारी बातें सुनेगी और समझेगी, लेकिन वो ये कहेगी कि उसे बच्चा गोद नहीं लेना, वो इतनी महान नहीं हो सकती, और ये कहकर वो चली जाएगी। शो में आप देखेंगे कि नवरात्रों के मौके पर पूरा परिवार एक साथ इकट्ठा हो रखा होगा और सब माता रानी की पूजा करेंगे। इसी बीच एक महिला एक बच्चे के साथ आएगी, उसे देखकर सब हैरान हो जाएंगे। Anupama कहेगी कि इस बच्चे का नाम तो लक्ष्य है और इसे ही समर की आंखें मिली हैं। Anupama फिर सबको समझाएगी कि समर कभी भी उदास नहीं देखना चाहता था किसी को, इसलिए हमें खुश रहना चाहिए। इसके बाद सभी लोग गरबा खेलेंगे और समर को याद करेंगे। वहीं दूसरी तरफ अनुज के पास पुलिस इंस्पेक्टर का फ़ोन आएगा और पुलिस इंस्पेक्टर उसे कहेगा कि सुरेश राठौर के साथ वनराज ने जो मारपिटाई की थी उसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। पुलिस वाला अनुज को बताएगा कि इस वीडियो की मदद से वनराज को मेंटली डिस्टर्ब भी किया जा रहा है, जिससे कि गवाही की जो वैल्यू है वो खत्म हो जाएगी। ऐसे में अनुज कहेगा कि मतलब साफ है कि सिर्फ अनुज ही अकेला गवाह रह गया है। ये सारी बातें Anupama भी सुन लेगी। Anupama बोलेगी कि नवरात्रि का आज पहला दिन है और नवरात्रि के दिन पूरे होने से पहले उस लड़के को सजा ज़रूर मिलनी चाहिए। वहीं आप देखेंगे कि किचन में मालती देवी और अनुज आपस में बात करेंगे और इस दौरान मालती देवी बातों ही बातों में अनुज को समझाएगी, लेकिन अनुज सिर्फ Anupama का पक्ष लेगा और आधी बातें सुनकर किचन से चला जाएगा। वहीं दूसरी तरफ तोशु और किंजल बा से बोलेंगे कि उन्हें जाना है तो परी का ध्यान रखना होगा। वहीं बा सीधे तौर पर मना कर देगी और समर की मौत से उससे जोड़ेगी। काव्या भी कहेगी कि उसे परी का ध्यान रखना है। वहीं जाते जाते किंजल और तोशु के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो नीचे गिर जाएंगे। काव्या समझाएगी कि ये वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म है और थोड़ी देर के बाद पूरा परिवार न्यूज़ पर देखेगा कि वनराज का वीडियो वायरल हो गया है। इसे देखकर वनराज काफ़ी गुस्से में आ जाएगा। आज के एपिसोड में दोस्तों आपको बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों वीडियो वायरल हो चुका है वनराज का। वहीं मालती देवी को अनुज की चिंता है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि प्रोमो में दिखाया गया है कि शाह हाउस में दिखाया जाएगा कि बा और बाबूजी आपस में बात कर रहे होंगे, लेकिन दरवाजे के पास से कोई अपनी बंदूक से उन्हें निशाना साधेगा। इसी बीच वनराज उन्हें देख लेगा और उन्हें बचाने के लिए भागेगा। तभी गोली की आवाज़ आएगी। अब ये पता नहीं चल पाया कि गोली बाबूजी को लगी है या बा को लगी है या फिर वनराज को, या सिर्फ ये गोली डराने के लिए चलाई गई थी। ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या गोली वाकई में किसी को लगी है या फिर ये हवा में फायरिंग की है और डराने की कोशिश की गई है? कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। मिलता हूं वीडियो के साथ। Stay tuned, good bye.